Hello friends, welcome to namikakitchen. आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ और ये बहुत झटपट भी बन जाती है, सबको बहुत ही अच्छी लगती है और हमारे घर में तो सबको बहुत ही पसंद भी आई थी। तो ये मैंने बनाया है दलिया, ड्राई फ्रूट्स और मखाने की खीर। तो देखने में देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है और बन भी बहुत झटपट ही गया था और मुझे पूरा यकीन है कि आपको भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच घी डाल दिया है। ये एकदम छोटा चम्मच है इसलिए मैं दो चम्मच बोल रही हूँ। और जैसे ही घी गर्म हुआ तो मैंने इसमें डाल दिया दलिया। तो दलिया आप अपने हिसाब से डालिएगा, अगर आप ज़्यादा घर में मेंबर्स हैं ना तो थोड़ा ज़्यादा ले लीजिएगा। मैंने आधा कप से भी कम लिया है दलिया और इसको अच्छे से हम भून लेंगे चार पाँच मिनट तक के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में। और इस रेसिपी में मैं और भी काफ़ी चीज़ें ऐड करूँगी, तो इसलिए दलिया का क्वांटिटी मैंने थोड़ा कम ही रखा है। और जब दलिया अच्छे से भुन चुका था तो मैंने डाल दिया इसमें आधा लीटर करीब दूध और इसको अच्छे से हम दलिया को इसमें पकाएंगे। और देखिएगा दस पंद्रह मिनट में दलिया जब पकना शुरू हो जाएगा तो जितना भी दूध डाला था ना वो पूरा सूख जाएगा, दलिया उसको पूरा खींच लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। ये देखिए धीरे धीरे दलिया पकना शुरू हो रहा है। तो अब इस वक्त हम थोड़ा सा मखाना भी ऐड कर देंगे। तो दो मुट्ठी भर मैंने मखाना डाला है, आप थोड़ा ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। तो खीर बनती है ना तो थोड़ा आप इलायची पाउडर डाल देना तो पूरा घर में खीर की स्मेल आती है। तो मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने शुरू में ही थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल दिया। और ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू और बादाम को मैंने काट के डाल दिया। काजू और बादाम को भी बहुत लोग लास्ट में डालते हैं, लेकिन मुझे शुरू में डालना इसलिए पसंद है क्योंकि जब धीरे-धीरे पकते हैं ना सब एक साथ तो एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं, खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। और थोड़ा सूखा नारियल था मेरे पास, वो भी मैंने थोड़ा कद्दूकस करके इसमें डाल दिया। मतलब जो जो ड्राई फ्रूट्स आपके पास है इसमें आप डाल सकते हैं और जो नहीं है उसको आप स्किप भी कर सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। तो जो जो मेरे पास था मैंने तो इसमें डाल दिया और इसको अच्छे से मैं और पकाती रहूँगी। तो अब इसमें हम मिठास ऐड करेंगे और मिठास के लिए मैं डाल रही हूँ डेट्स। तो ये देखिए डेट्स थे मेरे पास, तो इनको मैंने पहले सीड्स निकाल लूँगी क्योंकि आप मिक्सी में चलाएंगे तो फिर गया काम से, आपका ब्लेड टूट जाएगा। तो सीड्स निकालना बहुत ज़रूरी है। तो सीड्स को मैंने निकाल लिया था और मीठा जितना पसंद है उतना डेट्स आप डालिए। और थोड़ा सा दूध डालने, डालने से क्या होगा ना, वो मिक्सी को भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आराम से वो पेस्ट बन जाएगा। तो ये देखिए मैंने गैस ऑफ कर दिया था क्योंकि यहाँ पर इसने आधा लीटर दूध तो पूरा अच्छे से खींच लिया था। तो वापस से मैंने फ्रिज से फटाफट एक लीटर दूध निकाला और उसमें से आधा लीटर दूध मैंने इसमें थोड़ा सा गर्म करके डाल दिया। तो वही मैं जैसे बता रही थी ना कि आधा लीटर दूध इसमें पूरा अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर लेगा क्योंकि ये धीरे-धीरे फूलना शुरू हो जाता है दलिया। तो अब सब चीज़ को हम एक साथ अच्छे से पकाएंगे, पकाकर इसको फिर से हम रिड्यूस करेंगे। खीर को जितना आप ज़्यादा पकाएंगे ये उतना ही ज़्यादा टेस्टी होगा। तो मीठे के लिए अब देखिए मैंने डेट्स जो पीस कर रखा था दूध के साथ उसको भी मैंने डाल दिया। और ये देखिए ये थोड़ा सा मैंने सैफरॉन डाला है, ये एकदम ऑप्शनल है, आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। और वीडियो एडिट करते समय मुझे लग रहा है कि मैंने कुछ ज़्यादा ही डाल दिया था, इतना मुझे डालना नहीं चाहिए था, लेकिन हाथ से कभी-कभी आकर गिर जाता है। तो आप थोड़ा कम ही डालिएगा, गर्मी का मौसम है, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। तो थोड़ा सा डालने के बाद अब अच्छे से मैं चला रही हूँ। उसका कलर देखिए, एक तो डेट्स और दूसरा ये सैफरॉन, दोनों की वजह से कलर देखिए कितना बढ़िया हो गया था और कितना अच्छा लग रहा था देखने में। बस ये अच्छे से पक चुका था। इसको आप ठंडा करके खाइए या गरम गर्मा गर्म खाइए, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत हेल्दी होता है ये। मैक्सिमम हर घर में ये हर मम्मियों का एक चैलेंज रहता है कि बच्चों को ड्राई फ्रूट्स खिलाने का। बच्चे एक चीज़ खाएंगे तो एक चीज़ नहीं खाएंगे, तो इस तरह से खीर बनाएंगे ना तो बच्चे ज़रूर खाना पसंद करेंगे। और ठंडी होने के बाद तो एकदम रबड़ी कुल्फ़ी जैसी लग रही थी। तो लास्ट में मैं किशमिश डालना भी भूल गई थी, तो मैंने थोड़ा किशमिश भी डाल दिया। और किशमिश को लास्ट में डालने से ही अच्छा, नहीं तो ये शुरू में डालेंगे ना तो दूध फट भी सकता है। तो किशमिश को भी मैंने धो के इसमें डाल दिया और धीरे धीरे किशमिश भी फूलने लग जाएंगे। तो बस इसको मैंने अच्छे से पका लिया था, ये पक चुके थे। तो सबसे पहले मैं अपने कान्हा को भोग लगाऊंगी, उसके बाद ही हम लोग खाएंगे। तो ऊपर से थोड़ा सा मैंने पिस्ता भी डाल दिया, तो आपके पास है तो डालिएगा, मेरे पास था तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से पिस्ता से गार्निश कर दिया। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी था। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा।